Hello and welcome back to my channel. दोस्तों, आज से कुछ टाइम पहले मैंने आपके साथ कुछ वीडियोस शेयर की थी जिनमें मैंने शेयर किया था कि हम बेडशीट को किस तरीके से बिछाएं जिससे हमारी सारा दिन बेडशीट बिखरे ना। जहाँ फिर मैंने आपके साथ शेयर किया था कि हम किस तरीके से मैट्रेस fitted bed sheet बनाएं। उन वीडियोस को आप सभी फ्रेंड्स बहुत प्यार दे रहे हैं, बहुत लाइक कर रहे हैं। तो उन वीडियोस के नीचे आप में से काफ़ी फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट किया था कि अगर हमारी बेडशीट बड़ी हो तो उसको हम कैसे मैट्रेस fitted bed sheet बनाएं। तो सबसे पहले तो मैं आपको सभी फ्रेंड्स को, जिन फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट किया उनको सॉरी बोलना चाहूँगी कि मैं उनका रिप्लाई नहीं कर पाई। तो दोस्तों, उस क्वेश्चन का आंसर काफ़ी बड़ा हो जाता अगर मैं लिख कर देती, तो इसीलिए मैंने आज उस जो आपकी प्रॉब्लम थी उसका सोल्यूशन एक वीडियो में लेकर आई हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर आपके पास बड़ी बेडशीट है, किंग साइज की भी बेडशीट है, तो आपको बिना काटे आप किस तरीके से उसे मैट्रेस fitted bed sheet बना सकते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जब हमें मैट्रेस fitted bed sheet बनाना होता है, हमें अपने मैट्रेस का साइज लेकर जो भी बेडशीट एक्स्ट्रा होती है उसे हमें काट देना होता है और उसे हम मैट्रेस fitted bed sheet बना लेते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बिल्कुल भी ऐसी सलाह नहीं दूंगी, क्योंकि आपने देखा होगा मैं आपके साथ जो भी DIY share करती हूँ सभी वेस्ट मटेरियल से करती हूँ। मैं बिल्कुल भी नहीं ऐसी आपको कोई ट्रिक दूंगी, ऐसी सलाह दूंगी कि आप अपनी किसी चीज़ को वेस्ट करें, क्योंकि अगर आपको बाद में बड़ी बेडशीट की ज़रूरत होगी तो फिर वो आपके काम नहीं आ पाएगी। आज मैं इसीलिए आपके साथ शेयर करूंगी कि आप किस तरीके से अपनी बड़ी बेडशीट को बिना काटे मैट्रेस fitted bed sheet बना सकते हैं। और दोस्तों, मैं आपके साथ आज बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही ईजी सा ट्रिक शेयर करूंगी। जिन फ्रेंड्स को सिलाई की ABC भी नहीं आती, जहाँ जिनके पास सिलाई मशीन भी नहीं है, जहाँ फिर जिनके पास इंची टेप भी नहीं है, वो भी इस तरीके से अपनी बड़ी बेडशीट को बिना काटे मैट्रेस fitted bed sheet बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना। इसके लिए मैं किंग साइज bedsheet यूज़ कर रही हूँ। दोस्तों, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी, आप उन वीडियोस के नीचे मुझे जो सबसे ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि मेरी बेडशीट कौन सी कंपनी की है और मैंने कहाँ से ली है, तो मैं आपको बताना चाहूँगी मैंने अपनी सभी बेडशीट लोकल मार्केट से ख़रीदी हुई है और मेरे पास ज़्यादातर जो बेडशीट है वो लोटस की है। हमें जो भी बेडशीट यूज़ करनी है सबसे पहले हमें उस बेडशीट को अपने बेड पर फैला देना है, अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देना है। सेम हमें चारों साइड पर जितनी भी आपकी बड़ी बेडशीट है आपको चारों साइड पर सेम सेम कपड़ा छोड़ते उसे बेड पर फैला लेना है। ऊपर की ओर भी आपको जितना कपड़ा बीच में मैट्रेस के बीच देना है, नीचे देना है, उतना आपको दबा देना है। और बाकी की तीनों साइड पर भी आपको सेम कपड़ा रखना है, जितना भी बड़ी बेडशीट हो सेम आप कपड़ा रखें।
ऊपर की साइड भी अच्छे तरीके से दबा दें जो दबाने के लिए चाहिए, और बाकी की साइड पर भी आप सेम कपड़ा रख लें। आप जहाँ पर देख सकते हैं मैं जो बेडशीट जहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वो कितनी बड़ी है, सारी साइड से ऐसे ही बड़ी है। ऊपर की ओर भी मुझे जो दबाना था मैट्रेस के नीचे वो मैंने दबा दिया। आपको जहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि मेरा मैट्रेस कहाँ तक है और मैट्रेस से नीचे कितनी बढ़कर जो बेडशीट है वो कितनी नीचे लटक रही है। क्योंकि मैंने किंग साइज बेडशीट यूज़ की है तो वो बहुत ही सारी साइड से बहुत बड़ी बेडशीट है। हमें बेडशीट को सारी साइड पर सेम सेट करते हुए बिछा लेना है। उसके बाद मैं मैट्रेस के कोने से एक साइड पर 10 इंच निशान लगाऊंगी। जहां पर आप देख सकते हैं मैंने मैट्रेस का जहां पर कोना है वहां से ले रही हूं और एक साइड पर 10 इंच निशान लगाऊंगी। सेम इसी तरह मैं दूसरी साइड पर भी मैट्रेस के कोने से लेते हुए जो मैट्रेस का कोना है 10 इंच उधर 10 इंच उधर मैं निशान लगा रही हूँ। अगर आपके पास इंची टेप नहीं तो आप अपने हाथ से 1.5 हाथ उधर और 1.5 हाथ उधर निशान लगा लें। अगर आप थोड़ा सा बढ़ाकर भी लगा लेंगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझसे एक गलती हो गई थी, जब मैंने बेडशीट को बिछाया तो मैंने उसे सीधा बिछा लिया, लेकिन बाद में मैंने उसे उल्टा करते हुए फिर से निशान लगा लिए। आप जब भी बेडशीट को ऐसे बनाने वाले हो, निशान लगाने वाले हो, तो आप बेडशीट को उल्टा ही बिछाएँ। और सेम इसी तरह बेडशीट के चारों कोनों पर हम निशान लगा लेंगे। अब मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी इलास्टिक। अगर आपके पास भी ऐसी चौड़ी वाली इलास्टिक हो तो बेस्ट रहेगा, आप भी ऐसी चौड़ी वाली इलास्टिक ही यूज़ करें। अब मैं इलास्टिक को खींचकर एक निशान से दूसरे निशान पर मिला रही हूँ। हमें ऐसे उसका साइज़ ले लेना है, एक निशान से लेकर दूसरे निशान तक खींचकर उतना साइज मैं काट लूँगी। निशान से निशान तक लेते हुए इलास्टिक का एक पीस हमने काट लिया। ऐसे ही हम बाकी की भी जो 3 साइड बचती है हम उनके लिए भी पीस काट लेंगे, क्योंकि हमें चारों साइड पर इसे लगाना है। तो सेम मैं ऐसे 4 पीस काट लूँगी इलास्टिक से। अब मैं सुई धागा लेकर जहाँ पर मैंने बेडशीट पर निशान लगाया है वहाँ पर इलास्टिक को रखकर सुई धागे के साथ स्टिच कर लूँगी। आपको बेडशीट को बेड से उठाने की भी ज़रूरत नहीं, आप बेड के ऊपर ही बेडशीट को इलास्टिक के साथ स्टिच कर दें। मुझे चारों कोनों में इलास्टिक को बेडशीट के ऊपर लगाने में जस्ट 5 मिनट लगे। आप जस्ट बेडशीट को बिछाते टाइम उसे उल्टा बिछाएं, उसके बाद उल्टे पर ही निशान लगा लें और वहाँ पर ही उसे स्टिच कर लें। बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो ऐसे एक साइड मैंने इलास्टिक को स्टिच कर लिया, सेम मैं दूसरे जहाँ पर हमने निशान लगाया वहाँ पर खींचकर भी इलास्टिक को स्टिच कर लूँगी।
दोस्तों, मैंने अपने चैनल पर पहले भी 4-5 वीडियो शेयर की हुई है कि हम बेडशीट किस तरीके से बिछाएं या मैट्रेस fitted bed sheet किस तरीके से बनाएं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में डाल दूंगी। आप उन्हें प्लीज़ ज़रूर चेक कीजिएगा, ज़रूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि मैंने उनमें भी बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स दिए हैं कि आप किस तरीके से अपनी बेडशीट को बिछा सकते हैं, मैट्रेस fitted bed sheet बना सकते हैं। तो ऐसे दोस्तों, मैंने बेडशीट के दो कोनों में इलास्टिक को स्टिच कर लिया, बाकी के दो कोनों पर भी स्टिच कर लेती हूँ। चारों कोनों में इलास्टिक स्टिच करने के बाद हम इस इलास्टिक को अपने मैट्रेस के नीचे डाल देंगे। आप देखेंगे अगर ऐसे हम इलास्टिक नीचे डाल देते हैं तो आप जितना चाहें ऊपर से खींचें, आपकी बेडशीट बिल्कुल भी निकलने वाली नहीं। अब बच्चे जितना चाहें इस पर खेलें कूदें, बेडशीट आपकी बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। जब आपको बेडशीट वॉश करनी होगी आपको भी खुद निकालनी पड़ेगी मैट्रेस के नीचे से, फिर जाकर आपकी बेडशीट बाहर निकलेगी। तो जो एक्स्ट्रा बेडशीट है उसको हम मैट्रेस के नीचे दबा देंगे। सेम इसी तरह मैं बाकी के कोनों पर भी जो इलास्टिक है उसको मैट्रेस के नीचे कर दूंगी और जो एक्स्ट्रा बेडशीट है उसको मैट्रेस के नीचे दबा दूंगी। सेम चारों साइड पर मैं ऐसे बेडशीट को सेट करती हूँ और फिर दिखाती हूँ आपको कि किस तरीके से लग रही है ऊपर से मेरी बेडशीट। और दोस्तों, आपको मेरे पहले बताए गए हुए किसी भी ट्रिक को बड़ी बेडशीट के ऊपर यूज़ करना है तो इसी तरीके से आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अब बेडशीट बिछाने के बाद आप दोस्तों देख सकते हैं, देखिए ऊपर से कितनी प्यारी फिटिंग आई हुई है मेरी बेडशीट की। और आपको हर साइड से बिल्कुल टाइट बेडशीट दिखाई दे रही होगी, बिल्कुल भी उस पर कोई बाल नहीं, कहाँ पर कोई उसमें लूजनेस नहीं, बिल्कुल कसी कसी बेडशीट आपको दिखाई दे रही होगी। I think आप सभी फ्रेंड्स का जो क्वेश्चन था उनको आंसर मिल गया होगा, जिनकी प्रॉब्लम थी कि बड़ी बेडशीट को हम किस तरीके से मैट्रेस fitted bed sheet बनाएं, उनको आज सोल्यूशन मिल गया होगा। और दोस्तों, मेरी ओर से आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए की गई कोशिश अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे, थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे भी कमेंट ज़रूर कीजिए कि आपके लिए आज की वीडियो कितनी हेल्पफुल रही। और एक बात दोस्तों, आप सभी फ्रेंड्स मुझे बहुत कमेंट कर रहे हैं कि हमारा मैट्रेस कौन सी कंपनी का है। तो दोस्तों, हमारा mattress 7 zone cold foam mattress, आप इसे ऑनलाइन चेक कर सकते हैं।